हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ भरवा करेले की रेसिपी और इन करेलों को हमने कुकर में बना करके तैयार किया है। बहुत ही tasty ये करेले बने हैं और बिल्कुल नया तरीका है इसे बनाने का, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ के जी करेले लिए हैं, एकदम फ्रेश करेले हैं। इन्हें मैंने तीन से चार बार साफ़ पानी में अच्छे से वॉश भी कर लिया है। अब हम इन करेलों को नाइफ़ की मदद से इस तरह से पील ऑफ कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने एक एक करके सभी करेले अच्छे से पील ऑफ कर लिए हैं और जो ये छिलके हैं उन्हें आपको फेंकना नहीं है। और जो आपने करेले पील ऑफ करके रखे थे उसमें आपको इस तरह से कट लगाना है बीच में और इसके जो ये बीज हैं वो आपको निकाल देने हैं। जिस प्लेट में हमने करेले के छिलके निकाले थे उसी प्लेट में हम ये करेले के बीज भी निकाल लेंगे। सभी करेले हम इस तरह से कट करके इनके बीज निकाल लेते हैं। पूरी तरीके से आपको इनके बीज निकालने हैं, ऐसा नहीं है कि किसी के कच्चे बीज हैं तो आप नहीं निकालेंगे। पूरी तरीके से अच्छे से बीज निकाल लें। और बीज निकालने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने छिलके और ये जो बीज निकाले हैं इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर लेते हैं और इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और जो हमने बीज निकाल करके पील ऑफ करके करेले रखे हैं उसमें भी हम एक चम्मच नमक ऐड कर लेते हैं और सभी करेलों में अच्छे से कोट कर लेते हैं इस नमक को और इसे लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं। इस तरह से नमक लगा के रखने से इनमें जितनी भी कड़वाहट है वो निकल जाएगी। जो इनका पानी बनेगा, नमक का पानी बनेगा, उसमें इसकी सारी कड़वाहट निकल जाएगी। तो कुछ देर के बाद लगभग दस मिनट हो गए हैं हमने इस करेले के छिलके और बीज को रखे हुए। तो इस तरह से अच्छे से मसल करके हम इसे चार से पाँच बार साफ़ पानी में अच्छे से वॉश कर कर इसकी सारी कड़वाहट दूर कर लेंगे। तो इस तरह से आपको अच्छे से वॉश कर लेना है और आपको इसे पानी में डालने से पहले इस तरह से अच्छे से दबा करके इसका सारा पानी निकाल देना है, क्योंकि जो ये नमक का पानी है इसमें सारी कड़वाहट आ गई है। तो इस तरह से साफ़ पानी में चार से पाँच बार आपको इन छिलकों को और इन बीज को अच्छे से वॉश करके निकाल लेना है और छलने की मदद से हम इसका पानी निकाल लेते हैं और इसे अच्छे से छान लेते हैं। छानने के बाद भी इसमें थोड़ा पानी रह जाता है, इसलिए आप इसे दोनों हाथों में दबा करके इस तरह से इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेना है। दूसरी तरफ जो ये करेले हैं इसे भी लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं। इसे भी आप छिलकों की तरह ही अच्छे से मसल करके पानी में निचोड़ लें। पानी में चार से पाँच बार अच्छे से वॉश करके आप इसे निकाल लें और जब आप इसे निकालें तब आप इसे अच्छे से दबा करके इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लें। दूसरी तरफ हम गैस पर लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। अब हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं करेलों में भरने के लिए।
ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने के बाद ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को आपको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। मैंने यहाँ पर लगभग सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली थी। लहसुन जब आपका अच्छे से भून जाता है तब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज को कुछ देर भून लेने के बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे दो से तीन हरी मिर्चें, जिसे मैंने एकदम बारीक कट किया हुआ है। प्याज भी मैंने एकदम बारीक कट करके ही ऐड किए हैं, क्योंकि आपको इन सभी मसालों को अच्छे से भून करके आपको करेले में फिल करना है, इसलिए आप बड़े साइज़ में कट करेंगे तो अच्छे से फिल नहीं हो पाएगा। और आपको प्याज को ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का भुनने के बाद हल्का ट्रांसपेरेंट हो गए हैं प्याज। हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने करेले के छिलके और बीज तैयार किए हैं वो आपको इसमें ऐड कर लेने हैं और प्याज के साथ ही इसे अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेना है। लगभग तीन से चार मिनट तक पका लिया है हमने इसे मीडियम फ्लेम पर और आप इसका कलर देख सकते हैं, कलर भी हल्का चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून नमक ऐड कर लेंगे। नमक और हल्दी को इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के ड्राई मसाले, वन एंड हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। बिल्कुल सिंपल मसाले हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मसालों को अच्छे से मिक्स करके एक मिनट तक लगभग पका लें और कुछ देर पकाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस की हुई केरी। मैंने यहाँ पर आधी छोटी केरी को अच्छे से पील ऑफ करके और इस तरह से कद्दूकस करके इसमें ऐड किया है। केरी का इन भरवा करेलों में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। जब बीच बीच में ये खट्टी मीठी केरी आती है तो बहुत अच्छी लगती है। आप इसे ज़रूर ऐड करिएगा। अगर आपके पास केरी नहीं अवेलेबल है तो आप इसकी जगह इसमें अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं एक चम्मच, जिसका भी टेस्ट अच्छा आएगा। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमने इसे लगभग एक मिनट तक और भून लिया है। तो लास्ट में हम इसमें ऐड कर लेंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लें और गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें और आपका जो ये मसाला है करेलों में भरने के लिए वो रेडी हो गया है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें और इस मसाले को आप एक प्लेट में निकाल लें और हल्का ठंडा कर लें ताकि आप आसानी से इस मसाले को भरवा करेलों में भर सकें। नमक में कुछ देर रखने से ये जो करेले हैं वो हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। इन्हें मैंने अच्छे से पानी में वॉश कर लिया था और अब हम इन करेलों में मसाला फिलअप करेंगे। तो जो हमने मसाला बना करके तैयार किया था वो हल्का ठंडा हो गया है। अब हम इस मसाले को करेलों में अच्छे से भर लेंगे। आप इस तरह से चम्मच की मदद से भी इन करेलों में मसाला भर सकते हैं। इस तरह से पूरा अच्छे से भर लें।
इस तरह से अच्छे से भर लेने के बाद, करेले को मसाले से अच्छे से भर लेने के बाद हम इसे धागे से बंद कर देंगे। इसके चारों तरफ इस तरह से धागा लपेट देंगे ताकि ये जो मसाला हमने भरा है वो बाहर ना निकले और इसके अंदर ही रहे। तो सेम इस तरीके से आपको ये सभी करेलों में मसाला भर करके तैयार कर लेना है और मसाला भरने के बाद इस तरह से धागे से बंद भी कर लेना है ताकि जो मसाला आपने इस करेलों में डाला है वो बाहर ना निकले और अच्छे से करेले आपके बन जाएं और दिखने में भी अच्छे लगे और tasty भी बहुत बनेंगे, क्योंकि हमने मसाला तो पहले से अच्छे से पका ही रखा है। बस आपको इनको ऊपर से और पकाना है थोड़ा। सभी करेलों में मसाला भरने के बाद यहाँ मैंने गैस पर एक कुकर लिया है। आज हम ये करेले जो हैं वो कुकर में बनाएंगे। कुकर में हम ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल को आप अच्छे से गर्म कर लें। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है। तेल के गर्म हो जाने के बाद थोड़ा सा जीरा ऐड कर लेंगे। जीरे को अच्छे से चटका लें और जीरे के अच्छे से चटक जाने के बाद एक एक करके हमने जो करेलों में मसाला भर करके तैयार किया है वो हम कुकर में ऐड कर लेते हैं। और लगभग दो मिनट के लिए हम इन करेलों को कुकर में ऑयल में इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं। कुछ देर खुला भुनने के बाद अब हम कुकर को बंद कर लेंगे और कुकर को बंद करके फुल फ्लेम पर एक विसल आने तक हम इसे पकाएंगे। एक विसल आने के बाद और कुकर की भाप ख़त्म होने के बाद कुकर को हम खोल लेते हैं। और ये देखिए जो करेले हैं वो बनकर के तैयार हो गए हैं। बहुत ही tasty karela बने हैं। मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ। जो ये करेले हैं वो पूरी तरीके से अच्छे से पक गए हैं, आसानी से कट हो रहे हैं और इसका टेस्ट में तो कोई जवाब ही नहीं है। एक बार खाओगे तो बार-बार खाने का मन करेगा। बहुत ही डिलीशियस बनते हैं इस तरीके से बनाए हुए करेले। आप इसे एक बार ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये करेले की रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और हाँ, इस रेसिपी से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हैं। मैं आपके हर डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। तो चलिए दोस्तों, आप इस tasty और डिलीशियस भरवा करेलों का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।